Hey everyone, welcome to my channel Brahmastra UPSC में आप लोगों का स्वागत है। ये है lecture number two general accounting principle, जहां आज आप लोग मेरे साथ बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स को कवर अप करने वाले हो। मैं आपको एक फैक्ट बता दूं कि आज का हम जो सेशन करने वाले हैं वो बहुत इजी सेशन है, पर हम लोगों ने देखा है कि यूपीएससी के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं और उसके अंदर जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल अगर सिलेबस में है, यहाँ से एक सवाल बनता ही बनता है। आज हम लोग उस एक सवाल को क्रैक कर लेंगे आगे आने वाले बस पंद्रह मिनट के अंदर। बिना किसी देरी के शुरू करेंगे। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने लेक्चर नंबर वन देख लिया होगा, जिसके अंदर हम लोग कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में कवर अप कर रहे थे। एक और छोटी सी चीज़, आई होप आप सब लोगों के पास ये वाली बुक है मेरी। It is one of the best seller on Amazon. UPSC civil services में नंबर वन रैंक कर रही है। इसके अंदर मैंने सारी चीज़ें दे दी हैं और इसी का ही जो चैप्टर नंबर वन है वो ही हमारा लेक्चर नंबर वन था। आज इसका जो चैप्टर नंबर टू है उसका कुछ पोर्शन हम लोग आज के सेशन में लेक्चर नंबर टू के अंदर कवर अप करने वाले हैं। तो लेक्चर वन की जो आपकी एक्सरसाइज है चैप्टर के बाद, आप वो लोग वो सॉल्व कर लेना, और आज जो हम लोग कवर अप करेंगे उसके बाद भी आप जो चैप्टर नंबर टू की एक्सरसाइज है उसमें भी आप काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। बिना किसी देरी के स्टार्ट करेंगे। बुक का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जिन्होंने नहीं खरीदी है वो लोग खरीद लेना। ये बुक आपकी तैयारी में ब्रह्मास्त्र का काम करेगी। चलिए शुरू करते हैं। Guys, we are talking about accounting concepts. Accounting concepts का क्या मतलब होता है? देखो, कॉन्सेप्ट्स में हमेशा एक चीज़ होती है एजम्पशन। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एज्यूम करते हैं चीज़ों को कि ऐसा हुआ होगा, ऐसा किया होगा, या ऐसा हम लोगों को करना है। तो कुछ एजम्पशन जो कि इस दुनिया में कहीं पर कोई भी फिनेंशियल स्टेटमेंट अगर बना रहा है, वो एजम्पशन उस व्यक्ति को माननी ही पड़ेगी, वो उन बेसिक कंसेप्ट्स का पार्ट आती है। मेरे पीछे एक लिस्ट लिखी हुई है, business entity, money measurement, going concern, accounting period, cost, dual aspect, revenue recognition, matching, full disclosure, consistency, conservatism, materiality, objectivity. ये क्या है? ये वही कॉन्सेप्ट्स हैं। आप पीछे एक माइंड मैप भी देख रहे हो, ये इसलिए दिया है क्योंकि अभी मैं जब आपका समझाऊंगा उसके बाद आप इस इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप एक सुपर फास्ट रिवीजन भी ले सकें। तो गाइस, तेरह बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स होते हैं और इन तेरह से एक सवाल पक्का है आपके एग्जाम के अंदर। तो एक सवाल की कंफर्मेशन है इन तेरह बेसिक कॉन्सेप्ट्स में।
शुरू करते हैं। पहला कंसेप्ट क्या है? पहला कंसेप्ट बात करता है बेसिक एंटिटी के बारे में। What is basic entity या what is the concept of basic entity? Guys, the concept of basic entity presumes that a business has a distinct and distinct entity from its owners. जो हमारा बिजनेस है उसकी अपने ओनर से डिस्टिंक्ट एंटिटी है। जो मालिक है और जो उसका कारोबार है, दोनों अलग-अलग हैं। एक एंटिटी और फर्म की डेफिनेशन हम लोगों ने लेक्चर नंबर 1 में भी कवर अप की थी। उसके अंदर भी सेम ही चीज मैंने आपको समझाई थी कि आपका जो बिजनेस है, जो आपकी फर्म है, जो आपकी एंटिटी है, उसकी एक सेपरेट आइडेंटिटी है। ये इंडिकेट करता है कि जो कंपनी है और जो कंपनी के ओनर्स हैं, ये दो अलग-अलग एंटिटी के रूप में रिकॉग्नाइज किए जाएंगे। For what reasons? For accounting reasons, जिससे कि दोनों के लिए अकाउंटिंग अलग-अलग हो, फर्म की अकाउंटिंग अलग हो, उसके ओनर की फाइनेंशियल स्टेटमेंट या उसकी अकाउंटिंग अलग हो, जिससे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देखने में, सॉल्व करने में, यूज करने में आसानी हो। यह है आपका पहला concept, that is the concept of business entity. Concept number 2, जहां हम लोग बात करते हैं Money measurement कॉन्सेप्ट के बारे में। क्या कहता है ये concept? The concept of money measurement states that only those transactions and happening in an organization which can be expressed in terms of money, जैसे sale of good, payment of expenses, receipts of income, are to be recorded in the book of accounts. आपकी अकाउंटिंग की किताब के अंदर जब आप किसी भी कंपनी का या इंडिविजुअल का खाता तैयार कर रहे हो, उनकी अकाउंटिंग कर रहे हो, उसमें सिर्फ वही चीज़ें आएंगी जिनको पैसे की टर्म में, इन टर्म ऑफ मनी, हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर आप किसी चीज़ को पैसे की टर्म में, मनी की टर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, तो वो चीज़ आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट नहीं बनेगी।
इसे ही हम लोग कहते हैं money measurement concept. Another concept is going concern concept. Now मेरे पीछे पिक्चर क्या बन रही है Going concern concept से related? This is the image of infinity, infinite, infinity के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो गाइस जो कॉन्सेप्ट ऑफ Going concern है वो ये प्रेज्यूम करता है, ये मानता है कि कंपनी हमेशा सरवाइव करेगी। तो हम भी जब अकाउंटिंग कर रहे होंगे हमें ये प्रेज्यूम करना है, हमें इस चीज़ को मान के चलना है कि भाई जो कंपनी है वो इनफाइनाइट तक सरवाइव करेगी, एक एक्सटेंडेड लेंथ ऑफ पीरियड तक सरवाइव करेगी, वो इजीली लिक्विडेट नहीं होगी। ये हमें प्रिजम्पशन रखना है। इसका नाम है Going concern concept. इसके बाद आपका अगला कंसेप्ट आता है जिसको हम लोग बोलते हैं accounting period कंसेप्ट। अब देखो भाई, हर एक कंपनी को, इंडिविजुअल को, वो जिस जगह से जुड़ा हुआ है, चाहे वो कोई सी भी जगह हो, इस चीज़ को रिलेट करना पड़ता है कि उन वहाँ पर किस तरीके का accounting period चल रहा है। जैसे हम लोग जनरल हमारे देश के अंदर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बारे में बात करते हैं, तो फर्स्ट ऑफ अप्रैल से आपका वो टैक्स accounting period चालू होता है, वो थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को ख़त्म होता है। तो भाई वो सबके लिए कॉमन है ना, आपके लिए भी कॉमन है, मेरे लिए भी कॉमन है और किसी तीसरे व्यक्ति के लिए भी कॉमन है। तो वो एक कॉमनैलिटी है। वो क्या कहलाएगा? वो हमारा accounting period है। बहुत सारी Business entities स्पेशली जो अपनी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस मेजर करती है, कभी-कभार वो एक साल से कम का पीरियड भी मेजर करती हैं, कुछ क्वार्टरली करती हैं, कुछ हाफ ईयरली भी करती हैं। तो वो उनकी कंपनी का है कि वो अपना accounting period थ्री मंथ ले रहे हैं, सिक्स मंथ ले रहे हैं, आ ईयर कॉन्सेप्ट ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं। और accounting period का सबसे बड़ा यूज ये है कि जब वो accounting period का डेटा आपके सामने आता है तो आप उसको पिछले accounting period से कंपेयर कर सकते हो, और जब आप कंपेयर कर पाओगे तो ही आगे Cost मैनेजमेंट कर पाओगे, एक्सपेंसेस मैनेजमेंट कर पाओगे, रेवेन्यू इंक्रीज कर पाओगे, कंपैरेटिव एनालिसिस कर पाओगे। जैसे कि मैंने आपको लेक्चर नंबर वन में बताया था, बिना कंपैरिजन, बिना एनालिसिस, बिना होप कि अकाउंटिंग निल है, फायदा ही क्या है अकाउंटिंग का जब तक आप उसके अंदर चीज़ों को बेहतर ना कर पाओ। This is the importance of accounting period concept. उसी और उसी पीरियड के अंदर गाइस याद रखना, जो आपके असेट्स हैं, जो आपके लायबिलिटीज हैं, जो उस पीरियड के अंदर हेल्ड हुए हैं, हम सिर्फ उन्हीं को ही मेजर करेंगे। ऐसा नहीं है कि उस पीरियड के बाहर की चीज़ें हम लोग मेजर करते हैं। अगला कंसेप्ट आता है जिसको हम लोग बोलते हैं Cost कंसेप्ट। जो हमारा Cost कंसेप्ट है, it requires that all assets are recorded in the book of accounts at their purchase price. जिस प्राइस पे आपने परचेज किया है कोई प्रोडक्ट, जो आपका असेट बन गया है। आपको याद होगा लेक्चर 1 में मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि जैसे मान लो ब्लिंकिट ने अपने ट्रक्स, ट्रक्स चला दिए, वो खरीदे हैं, तो वो ब्लिंकिट के लिए उनका असेट है। तो जो ट्रक का जो प्राइस है, मतलब वो ट्रक टाटा का है, तो टाटा से जिस कॉस्ट पे ब्लिंकिट वालों ने खरीदे, आपको उस ही कॉस्ट को, उस परचेजिंग प्राइस को अपने बुक ऑफ अकाउंट्स के अंदर लिखना पड़ेगा। इसके अंदर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो, ट्रांसपोर्टेशन हो, इंस्टॉलेशन हो, making the asset ready to use की जितनी भी कॉस्ट हो, वो भी सारी की सारी चीज़ें इसी के ही अंदर आ जाएंगी। ठीक, वो सब परचेज प्राइस के अंदर ही इंक्लूड हो जाती हैं। इसको बोलते हैं कॉस्ट कंसेप्ट। मूविंग ऑन, सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है dual aspect कंसेप्ट। गाइस, सबसे ज़्यादा सवाल इसी से ही बनते हैं, तो इसको मत भूलना करना। क्या बोलते हैं इसको? Dual aspect concept. It serves as the foundation for recording financial activity in the book of accounts. ये बेसिक है। आगे जब हम लोग लेक्चर 3, 4, 5 में आगे बढ़ेंगे ना, तो मैं आपको पूरा एक अकाउंटिंग का जब कॉन्सेप्ट्स पढ़ने के बाद हम लोग प्रैक्टिकलिटी पे आएंगे, तो सबसे ज़्यादा काम यही आएगा, dual aspect कंसेप्ट। इस प्रिंसिपल के हिसाब से हर एक ट्रांजैक्शन का टू फोल्ड इफेक्ट होगा। अगर किसी के खाते में वो असेट है तो हो सकता है कि किसी और के खाते में वो लायबिलिटी हो। इसे हम लोग बोलते हैं double entry accounting. All debits in a transaction are, are equal to all credits in a transaction. चलो इसको सिंप्लीफाई करता हूं एक एग्जांपल से। एक व्यक्ति है X, there is a person known as X. X started a business. उस बिजनेस में एक्स ने 10 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करी। The amount of money bought in by X will result in an increase in the asset of that particular business. एक व्यक्ति है एक्स, उसने क्या किया, उसने पैसा इन्वेस्ट किया। वो जो पैसा इन्वेस्ट किया 10 लाख रुपए, वो कंपनी के लिए एक इन्वेस्टमेंट के रूप में आया, उसके लिए कैश असेट के रूप में आया। इन टर्म्स ऑफ कैश वो असेट के रूप में आया।
उसी समय पर जो ओनर है, जो मालिक है, उसकी इक्विटी या उसकी कैपिटल भी इक्वल अमाउंट से बढ़ेगी। जो मालिक है जिसने 10 लाख रुपए दिए हैं, उसकी जो पर्सनल इक्विटी है, पर्सनल कैपिटल है, वो भी बढ़ेगी। तो हमें ये क्या समझ में आया कि यहाँ पर दो आइटम इफेक्ट हुए हैं। एक आइटम है जो कि कैश के टर्म में इंपैक्ट हुआ है, दूसरा जो कैपिटल अकाउंट के टर्म में इंपैक्ट हुआ है। इसीलिए कोई भी ट्रांजैक्शन हो रही है वो दो जगहों पर इंपैक्ट डाल रही है। It is making an impact on two different different thing. किसी व्यक्ति ने अगर 10 लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं तो वो इन्वेस्टर की कैपिटल उसका, उस कंपनी की इक्विटी के रूप में वो तो बढ़ी, और उस कंपनी के लिए वही जो पैसे हैं वो असेट के रूप में आए, तो दो बैलेंस शीट के अंदर वो डिस्प्ले होंगे। इसी कंसेप्ट को, ये जो डुअल इफेक्ट हम लोग पढ़ रहे हैं, इसी को ही Duality प्रिंसिपल के नाम से हम लोग जानते हैं। This is known as duality principle. Fundamental accounting equation के अंदर ये Duality प्रिंसिपल बहुत कॉमन प्रिंसिपल है, जिसको हम लोग asset equals to liability plus capital के रूप में लेते हैं, और यही कोर कंसेप्ट बनता है double entry system of accounting का। अगले लेक्चर जो होगा ना, लेक्चर नंबर 3 जो होगा, उसके अंदर डबल एंट्री हम लोगों को करनी है, ये तो आपको और अच्छे समझ में आ जाएगी। अभी बस कंसेप्चुअल रूप में आप लोग समझो कि डबल एस्पेक्ट का मतलब क्या है। कुछ भी हो रहा है वो एक नहीं, दो बैलेंस, दो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिफ्लेक्ट होगा। ठीक, बिल्कुल उस तरीके से मान लो ये पानी का ग्लास है, मैंने आपको दिया, तो मेरी तरफ से मेरे हाथ से पानी का ग्लास चला गया तुम्हारी तरफ, तो वो म-, मेरे अकाउंट में भी आ गया, कभी मैंने पानी का गिलास तुम्हें दे दिया और तुमने लिया तो तुम अपने अकाउंट में डालोगे कि तुमने वो पानी का गिलास ले लिया। तो वो Dual aspect कॉन्सेप्ट उसी चीज़ के बारे में बात कर रहा है। अगले कंसेप्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is revenue recognition concept. Easy है, ये बात करता है कि किसी भी कंपनी का, बिजनेस का रेवेन्यू, आमदनी, should be included in the accounting records only when it is realized. जब माल पैसा आपके पास आ जाए उस accounting period के अंदर रियलाइज करना चाहिए। बोलते हैं ना भाई, इनवॉइस तो कोई भी जनरेट हो सकता है, बिल तो कभी भी जनरेट हो सकता है, और वो पैसा आपके अकाउंट में कब आया है, वो किस पीरियड के अंदर आया है, उसी पीरियड में उसको हम लोग रियलाइज मानेंगे।
बहुत सिंपल। फिर आता है Matching कंसेप्ट। एक तो Dual aspect से सवाल आते हैं, इसके अलावा सवाल आते हैं Matching कंसेप्ट से। What is matching concept? The process of estimating the amount of profit और loss made or incurred during a specific period entails reducing the corresponding expenses from the income earned during period. अगर आपको कोई खर्चा करना है तो उस खर्चे के लिए भी जो पैसा होगा वो आमदनी जो आएगी वो उसी accounting period के अंदर आएगी। इसी को ही Matching कंसेप्ट से हाईलाइट करते हैं। This is how matching is being made. It states that expenses made during a accounting period must be balanced with the income generated during that period. इसीलिए revenue और एक्सपेंसेस जो जनरेट किए जाते हैं वो सेम accounting period के अंदर ही मेज़र किए जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे छोटी सी चीज़ गाइस, अगर आपकी इनकम ज़्यादा है आपके खर्चे से तो आपके पास एंड में प्रॉफिट होगा, अगर इनकम कम है एक्सपेंडिचर से तो लॉस होगा, जिसको डेफिसिट भी कहते हैं। और प्रॉफिट और लॉस हम लोग इनकम माइनस एक्सपेंडिचर से निकालने लगते हैं। ठीक है, income minus expenditure, income positive होगा तो तो प्रॉफिट, और एक्सपेंडिचर ज़्यादा होगा तो लॉस। ऑब्वियसली कोशिश यही करते हैं कि एक्सपेंडिचर कम हो, इनकम हमेशा ज़्यादा हो। अगले कंसेप्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला कंसेप्ट है full disclosure concept. Financial statement के अंदर आप जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा रहे हो वो अलग-अलग लोगों की इंफॉर्मेशन कंबाइन होके तब आपकी एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर आती है, चाहे वो आपका इन्वेस्टर हो, लेंडर हो, सप्लायर हो या और कोई व्यक्ति हो। तो सब आते हैं और उसके बाद वो आती है। और आपको क्या डिस्क्लोज करना है, सारी चीज़ें। फर्म के पास revenue कैसे आ रहा है, इन्वेंट्री लेवल क्या चेंज हुआ है, रिलेशनशिप कोई चेंज तो नहीं हुई, कोई नया इन्वेस्टमेंट तो नहीं आया, किसी की इक्विटी तो नहीं कम हुई, ठीक, कोई बेफालतू का खर्चा तो नहीं हुआ, मटेरियल लॉस क्या हुआ है, सेल क्या हुई है, मटेरियल इफेक्ट क्या हुआ है, टैक्स रेट जो बीच में मान लो सरकार ने कोई नया डिसीजन ले दिया, अभी जैसे प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव चल रहे हैं उसमें आपको इंसेंटिव का फ़ायदा मिल गया, तो वो सारी की सारी चीज़ें। फुल disclosure यही बात करता है कि कंपनी को सारी की सारी रेलिवेंट इंफॉर्मेशन अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर डिक्लेयर करनी है, जिससे कि डिसीजन मेकिंग अच्छी हो यूज़र की, इन्वेस्टर की, जो आपकी कंपनी के अंदर आना चाहता है।
हाँ, एक चीज़ है कि जो रिविलेशन होगी वो सिर्फ उन डिटेल्स की ही होगी जिस पर मटेरियल इम्पैक्ट हुआ है या जिसकी Cost रिकॉग्नाइज हुई है, जो कि मनी रिलेटेड चीज़ें हैं। हाँ, इसके प्रोज कॉन्स दोनों होते हैं। प्रोज के अंदर आपको काफ़ी सारे बेनिफिट मिलते हैं, डिसीजन मेकिंग में आसानी होती है, इन्वेस्टर के लिए अच्छा होता है, ट्रांसपेरेंसी होती है, ऑडिट और बैंकिंग की चीज़ें आसान होती है। बट कॉन्स में ये होता है कि भाई आपकी जो कॉम्पिटिटिव फर्म्स हैं उनको आपके बारे में काफ़ी जानकारी पता लग जाती है। इसे बोलते हैं हम लोग full disclosure concept. Next concept is consistency. देखो भाई, Consistency तो आपकी लाइफ में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ भी सेम है। Consistency रहनी चाहिए। अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई जा रही है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि वो बिजनेस के लिए काम करे और वो कंसिस्टेंट होनी चाहिए, मिस नहीं होनी चाहिए, जिससे कि हम कंपैरेटिव एनालिसिस करके फर्म के ऑपरेशन में कुछ फ़ायदे करा सकें। फिर एक कंसेप्ट आता है जिसको बोलते हैं Conservatism. ये बात करता है कॉन्शियस अप्रोच के बारे में कि जब आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हो, you need to have a conscious approach. आपको गलती से भी प्रॉफिट्स ऐसे नहीं दिखा देने हैं कि आप ज़बरदस्ती ओवर स्टेट कर दो प्रॉफिट्स। कभी कभार कंपनियां, फर्म्स ओवर स्टेट कर देती हैं प्रॉफिट्स की हम ज़्यादा इन्वेस्टर्स ला सकें, कंपनी की गुडविल अच्छी हो, कंपनी के बोलते हैं ना खाता अच्छा हो जाए, सब कुछ ब्यूटीफाई हो जाए, तो वो हमें नहीं करना। प्रॉफिट हो या लॉस हो, आपको वो बिल्कुल सही जानकारी के हिसाब से असरटेन करने हैं, किसी में भी कोई भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। और प्रॉफिट सही होंगे, ओवर स्टेट नहीं होंगे, तो ही जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा डिविडेंड्स का वो सही हो पाएगा, नहीं तो एंड मोमेंट पे वो कंपनी का ही नुकसान है। गाइस, अगला कंसेप्ट आता है आपका Materiality कंसेप्ट। ये बात करता है कि अकाउंटिंग के अंदर हमें जितने भी मटेरियल फैक्ट्स हैं सब पे कंसंट्रेट करना है। जो डेटा इनकम डिटरमाइन नहीं कर रहा, जिनकी कोई वैल्यू नहीं है, जिसमें डिटर्मिनाइ डिटर्मिनेशन नहीं हो रहा, कुछ भी डिटरमाइन नहीं हो रहा, हमें कोई बेनिफिट नहीं हो रहा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में उसका कोई रोल नहीं है, उसको लीव कर देना चाहिए। मटेरियल फैक्ट्स के ऊपर ही हमें ध्यान देना चाहिए। नेचर और अमाउंट, ये दो चीज़ें हैं जो मटेरियल फैक्ट को डायरेक्टली इम्पैक्ट करते हैं। क्या-क्या? एक तो नेचर और दूसरा अमाउंट। इससे डिसीजन मेकिंग में हमें आसानी मिलती है।
Next concept is objectivity concept. इसका मतलब है कि जो भी हमारी ट्रांजैक्शन हो वो हम लोग रैशनल रखें। दोनों कंसेप्ट्स को आपस में, मतलब प्रॉफिट है, लॉस है, एसेट्स हैं, लाइबिलिटीज़ हैं, रैशनल तरीके से बाकी लोगों की ओपिनियन से अलग रख के, अकाउंटेंट्स की ओपिनियन से अलग रख के, फैक्ट के आधार पर रैशनल चीज़ें फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हम लोग डाल दें, वो क्या होता है, कहलाता है Objectivity कंसेप्ट। तो guys these are the concepts जो हम लोगों को कवर करने थे, हम लोगों ने कर लिया। आप देख लो, मैंने आपको सारे कंसेप्ट्स करा दिए। इनको रिवाइज करना, ये माइंड मैप है, माइंड मैप को देख लेना, कुछ ना समझ में आए तो ठीक। माइंड मैप मैं आपके लिए, अ, कम्युनिटी पे भी अपलोड कर दूंगा। बाकी चीज़ें ऑलरेडी बुक में मेंशन्ड है, अब आप एक्सरसाइज भी कर सकते हो बुक की। एंड डू नॉट फॉरगेट कि आप लोग ये सेशन शेयर भी करो। Thank you for joining, bye bye, take care. अपने लेक्चर नंबर 3 में मिलते हैं। लेबर लॉज की लेक्चर नंबर 1 आपके लिए अपलोड हो चुका है, ज़रूर देख लेना। मॉडर्न इंडिया की सीरीज़ आपके लिए चालू हो गई है, और कोई आपके डिमांड हो तो वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना, वो भी फुलफिल हो जाएगी। Bye bye, take care.